10th June 2021 के लिए मेरी stockwatchlist में फाइव स्टॉक्स हैं। maruti, pvr, petronet, इनमें हम लोग शॉर्ट अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश करेंगे। infy और dabur, इसमें हम लोग लॉन्ग अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश करेंगे। तो आइए एक बार चार्ट पे इनके इंपॉर्टेंट लेवल्स को देखते हैं, किस तरीके से हम लोग इंट्राडे ट्रेड्स को प्लान करेंगे इन सारे ही स्टॉक्स में। और डेली टाइम फ्रेम का चार्ट आप देख पा रहे होंगे, maruti सुजुकी का मैंने यहाँ पे आपके सामने लगा रखा है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन से मैं इसके हाइज को मार्क करता हूँ और इसका कलर मैं रेड कर देता हूँ, जिससे आप ये जान पाएंगे कि कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस लेवल था डेली टाइम फ्रेम में और वहाँ से ये नीचे की तरफ घूमता हुआ दिखा आज के दिन। ओवरऑल मार्केट्स में आज काफ़ी नेगेटिव सेंटीमेंट रहा। लगभग सारे ही मेजर इंडिसेस में 80 टू 100 परसेंट सारे स्टॉक्स जो हैं डाउन साइड में एक मूवमेंट दिखाते हुए दिखे हैं और तभी मैंने आज शॉर्ट सेल के लिए भी कुछ स्टॉक्स आपके लिए उठाए हैं। हालांकि ओवरऑल जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड है हमारे मार्केट्स का वो अभी भी बना हुआ है, अभी भी हम लोग अच्छे अप ट्रेंड में चल रहे हैं, लेकिन छोटे-छोटे करेक्शंस आते रहेंगे और उन दिनों में हमें शॉर्ट सेल की अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। तो आइए देखते हैं maruti में मैं किस तरीके से अपनी ट्रेड प्लान करूंगा कल के दिन। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने जो हाई मार्क करा है 7366, ये एक रजिस्टेंस है फ़िलहाल के लिए और इसको अगर हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पे मूव करें यानी कि आवरली पे लेकर जाते हैं तो यहाँ से थोड़ी पिक्चर और क्लियर होती दिखेगी। और करेंटली जो एक लो बनता हुआ दिख रहा है इस कैंडल में 7200 का राउंड फिगर है। अगर ये लेवल कभी भी आपको ब्रेक होता हुआ दिखे कल के ट्रेडिंग सेशन में तो आप यहाँ से अपने जो है शॉर्ट सेल अपॉर्चुनिटीज की जो प्लानिंग है आप यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपने शॉर्ट सेल ट्रेड्स को प्लान करेंगे। 7199, 7198 के लेवल्स को हम लोग अपने ऑर्डर में पंच करेंगे और कोशिश करेंगे एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखने की 7210 के आसपास और टारगेट्स होंगे। ओके, मैं मार्क कर देता हूँ, आपको कहीं ना कहीं इन लेवल्स पे अपने टारगेट्स रखने होंगे। 40 टू 50 रुपी का एक मूव मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। स्टॉप लॉस छोटा होगा 10 टू 15 रुपी का। और जैसे जैसे अगर वॉल्यूम साथ देते हैं, अगर आ, सारे मार्केट्स में अगर पैनिक सेलिंग होती है तो, तो हम इन ट्रेड्स को होल्ड करेंगे, अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करेंगे, कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा मूव्स कैप्चर करें। आइए देखते हैं दूसरा हमारा जो स्टॉक है pvr।
इसको भी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे एक बार देख लेते हैं किस तरीके के सिनारियो देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा एक अप ट्रेंड इसमें आता हुआ पिछले कुछ सेशंस में, और पिछले दो दिनों में रेड कैंडल्स आपको बनते हुए देखने मिल रही होगी। तो इन लेवल्स को हम लोग मार्क करते हैं। फिफ सॉरी फोर्टीन 1459, 1460 का लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा इस स्टॉक में। आइए देखते हैं किस तरीके से हम लोग इंट्राडे में इस स्टॉक को प्ले कर सकते हैं। यहाँ भी मैं हॉरिजॉन्टल लाइन से एक सपोर्ट एरिया ड्रॉ कर देता हूँ आपके सामने, और अगर ये इन लेवल्स को क्रॉस करता हुआ दिखता है कल के दिन कभी भी 1422 को अगर कभी भी ये क्रॉस करता हुआ दिखे तो काफ़ी अच्छा मूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पहला टारगेट होगा 1400 के लिए। ओके, और दूसरा जो मैं टारगेट इसमें देख पा रहा हूँ कहीं ना कहीं वो 1380 के लेवल्स तक आ सकता है ये स्टॉक। स्टॉप लॉस छोटा रखेंगे और साथ साथ इसको ट्रेल करते रहेंगे। जैसे जैसे मार्केट्स अगर नीचे की तरफ इसको लेकर आता है तो हम इसमें बने रहने की कोशिश करेंगे। काफ़ी अच्छा ट्रेड साबित हो सकता है ये। आइए अगला हमारा स्टॉक देख लेते हैं, petronet. petronet में आप आज काफ़ी ज़्यादा बिकवाली देखने मिली है वॉल्यूम के साथ। अगर आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा एक सेलिंग इसमें आता हुआ दिखा है आज के दिन। सिंपली इस स्टॉक में जो आज का लो बना है यानी कि 227, अगर ये कभी भी क्रॉस होता है कल के दिन तो हम लोग इसमें शॉर्ट सेल करेंगे और टारगेट मैं रखूँगा कहीं ना कहीं जो लेवल्स आपको देखने मिल रहे हैं स्क्रीन पे 214 15 का, तो काफ़ी अच्छा ट्रेड इसमें भी पॉसिबल है। स्टॉप लॉसेस हम लोग 5 से 10 रुपये ऊपर ही रखेंगे, ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे बिकॉज ऑलरेडी काफ़ी स्ट्रेच हो चुका है आज के दिन ये स्टॉक। तो इस तरीके से हम लोग इसको प्लान करेंगे। मैं आपके सामने मार्क कर देता हूँ इसका लो भी, जहाँ से आपको ये ट्रेड एक्टिवेट होता हुआ देखने मिल सकता है। तो काफ़ी अच्छा रेंज है, इसमें हम लोग काफ़ी अच्छा ट्रेड एक्सपेक्ट कर सकते हैं इंट्राडे बेसिस पे। अगला ट्रेड हम लोग देखते हैं किस स्टॉक में है। तो दोस्तों ये infosys लिमिटेड में है और इसमें कहीं ना कहीं मैं एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छा मोमेंटम आता हुआ देखने मिला है पिछले कुछ दिनों में और एक रिट्रेसमेंट होने के बाद वापस से ये ऊपर जाता हुआ देखने मिल रहा है। अगर पैटर्न्स की बात करें जो कि आपने बहुत जगह सुना होगा, तो कुछ इस तरीके से कप एंड हैंडल का पैटर्न मैं देख पा रहा हूँ इस स्टॉक में। 1425 का एक हाई बना हुआ है और अगर ये कभी भी इस लेवल को क्रॉस करता हुआ निकलता है, आवरली चार्ट पे एक बार हम लोग देखते हैं, एक काफ़ी अच्छा रेंज बना हुआ है आवरली चार्ट्स में और कभी भी अगर ये इस रेंज को क्रॉस करता है 1425 के ऊपर निकलता है तो काफ़ी अच्छा मूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टारगेट्स की बात करते हैं, अगर फिर से हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे जाकर देखें तो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस मुझे देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं एक 1434, 1435 के लेवल्स पे आता हुआ देखने मिल रहा है। तो आप इसे ज़रूर ध्यान में रखें और अगर ये वॉल्यूम के साथ मूव करता है तो हम लोगों को 1450, 1460 के भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं इंट्राडे में। तो काफ़ी अच्छा एक ट्रेड पॉसिबल है, लॉन्ग अपॉर्चुनिटीज़ है infosys लिमिटेड में। आइए अपना अगला स्टॉक हम लोग डिस्कस करते हैं जो कि है dabur. एफएमसीजी सेक्टर का काफ़ी अच्छा एक स्टॉक और इसमें भी आप देख पा रहे होंगे एक राउंडिंग बॉटम टाइप का पैटर्न बनता हुआ देखने मिल रहा है कुछ इस तरीके से। और इसका जो करंट हाई है अगर मैं उसको मार्क करूं तो कहीं ना कहीं 561 के 62 के लेवल्स हैं। अगर ये इसको क्रॉस करता है या एग्जैक्ट अगर मैं बोलूँ तो आप इस कैंडल के हाई के ऊपर बाई करने का प्लान करें। 562.60 के ऊपर अगर ये कभी भी मूव करता है तो मैं टारगेट्स जो देख पा रहा हूँ वो कहीं ना कहीं इन लेवल्स के आसपास होंगे, 570 टू 574, 75 इस तरीके के टारगेट्स इसमें देखने को मिल सकते हैं हम लोगों को। तो इस तरीके से आप प्लान कर सकते हैं अपने intraday trades Dabur India limited में। उम्मीद करता हूं आपको इन वीडियो से कुछ सीखने मिल रहा है। अगर ज़रा भी कुछ सीखने मिल रहा है तो दोस्तों इन वीडियोज़ को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और stock market related awareness create करने के लिए इन वीडियोज़ को अपने सभी दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं। हो सकता है उनको ये किसी न किसी तरीके से हेल्प कर दे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए trade safe, trade logically.